पहले महंगाई आपको डायन लगती थी लेकिन जब से आपकी सरकार बनी है तब से महंगाई आपको भौजाई लगने लगी है ये कहना है तजश्वी आदब का प्रेयम मोदी को लेकर नमस्कार मैं श्वेत और आप देख रहे हैं न्यूस फोनिशन तजश्वी आदब एक बार फिर से प्रिधान मंतरी नरेंदर मोदी और भाषपा सरकार पर जम कर बरसते हुए नजर आ रहे हैं तजश्वी आदब कह रहे हैं कि जब इनकी सरकार नहीं थी तब इन्हें महंगाई जो है वो डायन लगा करती थी लेकिन अब इन्हें महंगाई जो है वो भौजाई लग रही है दरसल आपको बता दे कि देस भर में एक जुन को सातवे और आखरी चरन का मतदान होना है सासा राम लोगसवाश शेतर में बी एक जुन को मतदान होने वाला है चैनपुर विधान सवांतरगर्त हाटा के सभा में संबोधित किये। उन्होंने महागठबंदर प्रत्यासी मनोज राम को भारी मतों से जिताने की अपील भी की। पीम नरेंदर मोधी पर तंच कस्ते हुए कहें कि जब तेल साथ लीटर थी और सिलेंडर पांसो का था तब पीम नरेंदर मोधी को महंगाई डायन लगा करती थी। अब महबूबा और भोजाई लगने लगी है। एक तरफ जहां उन्होंने कहा है कि पीम नरेंदर मोधी जब जब बिहार आते हैं तो मम म करते रहते हैं। किसी प्रधान मंतरी को मम करना शुभा देता है क्या मसे मचली, मसे मंदिर, मसे महजित यही सब वो दिखाते हैं। लेकिन मा से महंगाई इन्हें नहीं दिखाई देता है उन्हें बिहार ने 49 सांसर दियें इसके बाबजुद उन्हें बिहार में विकास का कार नहीं किया है सारा काम विकास ये लोग गुजरात में करते हैं हम बिहारी लोग गुजरातियों से नहीं डरते हैं तो आप देख सकते हैं कि त्रश्वी आदब किस तरीके से प्रधानमंत्री नरेंदर मोधी पर हमला वर होते हुए नजर आ रहे हैं और कह रहे हैं कि पीम नरेंदर मोधी जब भी बिहार आते हैं तो म म करते हैं म से मंगल सुत्र, म से मंदिर, म से मचली, म से महजित लेकिन मज से महंगाई कभी इनके मुह से नहीं निकलता है 2014 से पहले जब 60 रुपे तेल हुआ करती थी 500 रुपे सेलेंडर हुआ करता था तब इन्हें जरा महंगाई जो है वो डाइन लगा करती थी लेकिन अब महंगाई इन्हें महबूबा और भौजाई लगा करती है तेश्वी आदब ने ये सारी बाते रैली को संबोदित करते हुए कहा एक तरफ जहां तेश्वी आदब इन दिनों काफी जादा हमला वर होते हुए नजर आ रहे हैं पाश्पा सरकार पर एक मौका नहीं छोड़ रहे हैं वहीं दूसरी और तेश्वी आदब ने ये भी कहा है कि इन गुजरातियों से हम बिहारी डरने वाले नहीं है फिलाल के लिए सब्डेट में इतना ही